नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका prime tv में। अलीगढ़ में बीजेपी सांसद साइकिल पर सवार होकर कोरोना फाइटर्स का हालचाल जानने के लिए निकले। इलाके का भ्रमण करते हुए बीजेपी सांसद ने पुलिस कर्मचारियों और सफाई कर्मियों से बात की। साथ ही इलाके के लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन करने के लिए कहा और लोगों से घरों में ही रहने की अपील की। सांसद ने मजदूरों के लिए खाना भी मुहैया कराने के लिए निर्देश दिए हैं।
पहले शहर में आज भ्रमण इसलिए किया, पहले तो जो कोरोना के योद्धा हैं, जैसे हमारे डॉक्टर हैं, मीडिया कर्मी हैं, पुलिस कर्मी हैं, हमारे सफाई कर्मी हैं, उनको सबको सांत्वना देते हुए उनका मनोबल बढ़ाते हुए। दूसरा, जो दूसरे जिलों से हमारे प्रवासी आ रहे हैं और दूसरे जिलों को जा रहे हैं, उनको भोजन कराना और उनको कोई ना कोई साधन से पुलिस की हेल्प से उनको भेजना।
अलीगढ़ में 10 लाख की फिरौती के लिए एक युवक को उसके दोस्तों ने अगवा कर लिया। अपहरण करने के बाद इन लोगों ने पुलिस के डर से युवक की हत्या कर दी। फोन कॉल के बाद परिजनों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। सूचना मिलने के बाद पुलिस ने छानबीन शुरू कर दी। उसके बाद पुलिस ने युवक के शव को बरामद कर लिया। साथ ही हत्या करने वाले 3 अपराधियों को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अमेठी में कुछ अज्ञात बदमाशों ने भारतीय किसान यूनियन के जिला अध्यक्ष की गोली मारकर हत्या कर दी। राहगीरों की सूचना पर पहुंचने के बाद पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। जांच के बाद शव को घर भेज दिया गया। उसके बाद मृतक जिला अध्यक्ष के घर के बाहर किसानों की भीड़ जुट गई। भीड़ जुटने की जानकारी मिलते ही एसपी मौके पर पहुंचे और उन्होंने जांच कर हत्या आरोपियों को जल्द से जल्द पकड़ने की बात कही है। कोरोना और लॉकडाउन में पुलिस वाले बड़े ही मुस्तैदी से अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं। ऐसे में पंजाब पुलिस का एक नया चेहरा सामने आया है। अमृतसर में रहने वाले गरीब परिवार की बेटी की शादी कराने का बीड़ा पुलिस ने उठाया है। एसएचओ ने कहा कि उन्हें फक्र है कि वह पंजाब पुलिस का हिस्सा हैं और ऐसे परिवार की मदद कर रहे हैं जो गरीब हैं। लड़की की शादी में भी आला अधिकारी सहित कई लोग शामिल हुए। अयोध्या में शहर इमाम ने अलविदा की नमाज को मस्जिदों से पढ़ने के लिए जिला प्रशासन से अनुमति मांगी है। इसके लिए शहर इमाम ने पीएम को संबोधित करते हुए एक ज्ञापन सिटी मजिस्ट्रेट और पुलिस अधिकारियों को सौंपा है। इमाम ने कहा कि अलविदा की नमाज पढ़ने के लिए नमाजी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे और 22 मई को अलविदा की नमाज होगी।
है हमारी ये मस्जिद, यहाँ पे इमाम साहब ने एक माननीय प्रधानमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री और हमारे माननीय जिलाधिकारी महोदय को सिटी मजिस्ट्रेट महोदय के माध्यम से ज्ञापन दिया। इस ज्ञापन में मेन मांग यही है कि जो ईद है आ रही है, जो साल भर का त्यौहार होता है, उसमें आपकी तरफ से अपने लोगों के लिए ईदगाह में नमाज और मस्जिदों में अलविदा की नमाज पढ़ने हेतु निवेदन किया गया है और प्रशासन के माध्यम से इस बात को माननीय मुख्यमंत्री और माननीय प्रधानमंत्री तक पहुंचाने की बात की गई है।
अमृतसर रेल हादसे में कई लोगों ने अपने परिवारों को खो दिया। मारे गए लोगों में से 60 परिवारों की मदद के लिए कई नेताओं ने आश्वासन दिया था, लेकिन इन परिवारों की किसी ने भी मदद नहीं की। लॉकडाउन में इन परिवारों के हाल बेहाल हैं। आज अकाली दल के कार्यकर्ताओं ने परिवार को मदद करते हुए राशन मुहैया कराया। परेशान परिवारों ने बताया कि नेता नवजोत सिंह सिद्धू ने उनकी मदद करने के लिए कहा था, लेकिन उनका ये वादा झूठा निकला। बरेली में बीते दिन एक मासूम की पुलिस वाले ने बुरी तरह से पिटाई कर दी। पुलिस की इस पिटाई से मासूम बुरी तरह से चोटिल हो गया। हाथ पैर में सूजन आ गई। मासूम के हाथों में कच्चा प्लास्टर बंधा हुआ है। वहीं इस घटना की जानकारी मिलने के बाद एसएसपी ने एसपी को जांच के आदेश दे दिए हैं। एसएसपी ने पुलिसकर्मियों को जनता के प्रति संवेदनशील रहने को निर्देश दिया है।
पुलिसकर्मियों द्वारा भीड़ को खदेड़ा गया। उसी दौरान उक्त बालक को चोट लगी। इसमें जब इस बालक को आइडेंटिफाई किया गया, उसके बाद उनका मेडिकल कराया गया। मेडिकल में किसी भी तरह का फ्रैक्चर नहीं आया, क्योंकि वीडियो में फ्रैक्चर की बात बताई गई है। हल्की चोटें हैं, परंतु इसमें तत्काल मेरे द्वारा विभागीय कार्रवाई गठित कर दी गई।
फर्रुखाबाद में मुंबई से लौटे 5 और लोग कोरोना संक्रमित पाए गए। इसके बाद जिले में कोरोना के पॉजिटिव केस 13 हो गए हैं। डीएम ने बताया कि सभी कोरोना मरीजों को इलाज के लिए इटावा रेफर कर दिया गया है। पिछले दिनों में ट्रक से तकरीबन 40 लोग वापस लौटे थे। स्क्रीनिंग के बाद कुछ लोगों को घर भेज दिया गया और जिनकी तबीयत खराब थी उन्हें क्वारंटीन सेंटर में भेज दिया गया। लॉकडाउन में हरदोई में दृष्टिहीन बुजुर्ग की पुलिस ने मदद की। बुजुर्ग के लिए फरिश्ता बनी पुलिस ने उन्हें सहारा दिया। पुलिसकर्मी बुजुर्ग को लेकर थाने गए। थाने में बैठकर सिपाही ने बुजुर्ग को खाना खिलाया। इसके बाद उन्हें 500 रुपए देकर फर्रुखाबाद के लिए रवाना कर दिया गया। पुलिसकर्मियों की इस मदद का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। संभल में पिछले कुछ दिनों में कोरोना के केस बढ़े हैं। बीते दिनों में जांच की रिपोर्ट के बाद 11 लोग एक साथ कोरोना पॉजिटिव पाए गए। इनमें से पुलिस चौकी पर तैनात 2 कांस्टेबल भी कोरोना से संक्रमित हो गए और एक सफाई कर्मी भी कोरोना की चपेट में आ गया। इलाज के लिए संक्रमितों को आइसोलेशन वार्ड में भेज दिया गया है। इसके अलावा एक महिला को क्वारंटीन सेंटर में भेज दिया गया है।